आज के वीडियो में आप जान पाएंगे twins क्या होते हैं, नॉन आइडेंटिकल fraternal twins क्या हैं, टू एग twins क्या हैं, जाइगोटिक twins क्या हैं। आप हैं अपने यूट्यूब चैनल bio point पे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करिएगा। हम ऐसे ही वीडियोस आपके लिए रोजाना लेकर के आते रहते हैं। तो चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। Times one human female produces two babies at the same time known as twinning. It means twinning क्या है? समटाइम्स क्या होता है कि जो ह्यूमन फीमेल है वो दो बच्चे प्रोड्यूस करती है एक साथ, इस प्रोसेस को ट्विनिंग कहते हैं। जुड़वा बनने की प्रक्रिया ये होती है। One time two young ones produced at the same time is termed as a twins. It means ये जो प्रोसेस है, it means जो बच्चे बने उन दोनों बच्चों को हम लोग twins कहते हैं, क्योंकि उन दोनों बच्चों का जन्म एक ही साथ हुआ है, सेम बर्थ हुआ है उनका, इसलिए वो ट्विन है। प्रक्रिया कौन सी है जिसके द्वारा twins बनते हैं तो उसको ट्विनिंग कहते हैं। यहाँ पे twins को देखें तो दो तरीके का twins होता है ह्यूमन फीमेल में। सबसे पहले देखें तो आइडेंटिकल, जिसको मोनोजाइगोटिक कहते हैं, वन एग twins कहते हैं। दूसरा है नॉन आइडेंटिकल, जिसको फ्रेटर्नल टू एग या डाइजाइगोटिक twins कहते हैं। फ्रेटर्नल या डाइजाइगोटिक twins को देखें तो आप पहले समझ गए होंगे, डाइजाइगोटिक का मतलब दो जाइगोट यहाँ पे बनेगा और उससे twins का फॉर्मेशन होगा, उसको fraternal twins कहते हैं। तो यहाँ पे आप देखें कि समटाइम्स क्या होता है, फीमेल, ह्यूमन फीमेल में दो एग्स रिलीज हो जाते हैं, आप देख रहे हैं टू एग्स रिलीज, एंड यहाँ पे दोनों एग्स अलग अलग स्पर्म से क्या करते हैं, फर्टिलाइज करते हैं। Each egg fertilized by the separate sperm. यहाँ पे आप देखें, प्रक्रिया बहुत अच्छे से समझिए। यहाँ पे आप देखें तो दो एग्स रिलीज हो गए fraternal twins के केस में, और यहाँ पे दोनों एग्स क्या कर गए, अलग अलग स्पर्म से फर्टिलाइज कर गए, फ्यूजन यहाँ पे आप देख रहे हैं। अब क्या हुआ, each embryo implant in the womb separately. यहाँ पे दोनों तरीके के फर्टिलाइजेशन से जाइगोट का डेवलपमेंट होगा, और जाइगोट का डेवलपमेंट होगा तो क्या होगा, एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होगा। कितने एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होगा, दो एम्ब्रियो बनेंगे, क्योंकि यहाँ पे फर्टिलाइजेशन सेपरेटली दो एग्स के साथ दो स्पर्म का हो रहा है। ऐसे केसेस में क्या होता है, each embryo implanted in the womb separately. It means uterus में इम्प्लांटेशन आप देख रहे हैं, यहाँ पे दोनों जो जाइगोट में डेवलपमेंट होगा, डेवलपमेंट होकर के अर्ली एम्ब्रियो बनेगा। अर्ली एम्ब्रियो क्या होंगे, सेपरेटली यूटेरस के अंदर इम्प्लांट कर जाएंगे, और ये अलग-अलग तरीके से क्या करेंगे, सेपरेटली प्लेसेंटा भी यहाँ पे बनेगा एंड सेपरेट यहाँ पे इनर शैक भी बनेगा, आप देखें। और इस तरीके से ये दो बच्चे का डेवलपमेंट होगा और twins का फॉर्मेशन होगा। लेकिन ये दोनों twins चूंकि अलग-अलग स्पर्म इनको फर्टिलाइज कर रहा है, ओवम भी क्या है, एक्स भी अलग-अलग है, तो ये आइडेंटिकल नहीं होंगे, ये क्या होंगे, नॉन आइडेंटिकल होंगे इनको डायजाइगोटिक या fraternal twins कहा जाता है। ये सेपरेट प्लेसेंटा को शेयर करेंगे। आप यहाँ पे देखें तो अलग अलग प्लेसेंटा की यहाँ पे फॉर्मेशन हो रहा है। और वहां मोनोजाइगोटिक के केस में देखें तो वहां पे प्लेसेंटा जो है एक ही होगा, उसी से बच्चा नरिशमेंट लेगा। यहाँ पे सेपरेट इनर शैक भी आप देख रहे हैं, तो मोनोजाइगोटिक में ये भी नहीं होगा, सेपरेट इनर शैक नहीं होगा। तो यहाँ पे आपने समझा कि twins क्या होते हैं, twins का फॉर्मेशन कैसे होता है। मिलेंगे अगले वीडियो में और बात करेंगे किसी नए टॉपिक पे। आप हैं अपने यूट्यूब चैनल biopoint में। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।